सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के नवम पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है सुभाषितानी। तो चलिए पाठ को पढ़ते हैं और जानते हैं इसके विषय में। नवम पाठ सुभाषितानी। प्रस्तुत पाठ में हमारे देश के ऋषि मुनियों द्वारा उच्चारित उच्चरित नैतिक मूल्यों से युक्त श्लोकों का संकलन किया गया है। इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए एवं उनसे नैतिक शिक्षाएँ प्राप्त कीजिए। तो बच्चों, जो ये पाठ है सुभाषितानी, इसमें जो हमारे प्राचीन काल में ऋषि मुनि हुए हैं, मनीषी हुए हैं, उनकी शिक्षाओं का संकलन किया गया। उनके द्वारा जो नीति संगत बातें बताई गई है उनका संकलन है। तो चलिए इनको पढ़ते हैं और जानते हैं इन ज्ञान पूरक श्लोकों के विषय में। निदंतु नीति पूर्णा यदि वा स्तवंतु, जो नीति में निपुण लोग होते हैं वो क्या करते हैं, चाहे कोई उनकी निंदा करे, यानी कि उनकी कोई चाहे बुराई करे, चाहे उनकी कोई प्रशंसा करे, बढ़ाई करे। लक्ष्मी समाविष्टु गच्छतु वा यथेष्टम, उनके पास लक्ष्मी अर्थात धन आए या फिर चला जाए, यानी कि उनके पास धन रहे या ना रहे, उन्हें कोई चिंता नहीं होती। अदेव वा मरण मस्तु युगांतरे वा, चाहे वो आज मर जाए चाहे युगों के बाद मरे, उनकी मृत्यु आज हो जाए या फिर युगों के बाद हो जाए। न्यायात पथ प्रवल चलंती पदम ना धीरा, वह जो नीति निपुण लोग होते हैं वो कभी भी न्याय के पथ से विचलित नहीं होते, वो न्याय के पथ पर चलना नहीं छोड़ते। अर्थात उनके जीवन में कितनी भी परेशानियाँ आए वो कभी भी अपने पथ को नहीं छोड़ते। उन्होंने जिस पथ का अनुसरण करना है वो उसी का अनुसरण करते हैं। सच्चाई की मार्ग पर, न्याय के मार्ग पर वो हमेशा चलते रहते हैं। अगला श्लोक पढ़ते हैं। अधमा धनमिच्छन्ति धनम मानम च मध्यमा उत्तमा मानमिच्छन्ति मानो ही महताम धनम। अधमा धनमिच्छन्ति अर्थात जो नीच व्यक्ति होते हैं वो धन की इच्छा रखते हैं। धनम मानम च मध्यमा, और जो मध्यम लोग होते हैं यानी कि ना वो नीचे होते हैं ना वो बहुत ऊपर होते हैं, वो धन भी चाहते हैं और मान सम्मान भी चाहते हैं। उत्तमा मानम इच्छन्ति मानो ही महताम धनम, और जो उत्तम चरित्र वाले लोग होते हैं यानी कि जो सबसे ऊपर होते हैं, सबसे ऊंचे होते हैं, वो केवल मान की इच्छा रखते हैं। मान अर्थात सम्मान, क्योंकि मानो ही महताम धनम, क्योंकि मान ही सम्मान ही उनके लिए सबसे बड़ा धन होता है। वो चाहते हैं कि हमारा जो चरित्र है, जो हमें सम्मान मिल रहा है, हमें उसकी रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि अगर हमारे पास वो ही नहीं रहेगा तो हमारे लिए सारे धन व्यर्थ हैं। वो केवल मान को चाहते हैं। पुष्पेषु चंपा नगरीषु लड़का नदीषु गंगा नृपेषु राम नारीषु रंभा पुरुषेषु विष्णु काव्येषु माघ कविषु कालिदास। क्या कह रहे हैं इस श्लोक में कि पुष्पेषु चंपा, कि सारे फूलों में चंपा का जो फूल है वो श्रेष्ठ है। सारी लंको लंकाओं में जो नगरी है, सारी नगरियों में लंका श्रेष्ठ है। सारी नदियों में गंगा सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। सभी नरों में राम को श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि वो क्या थे, मर्यादा पुरुषोत्तम थे।
सभी नारियों में रंभा, पुरुषों में विष्णु, काव्यों में माघ और कवियों में कालिदास को श्रेष्ठ माना गया है। आगे पढ़ते हैं। प्रदोषे दीपक चंद्र, प्रभाते दीपक रवि, त्रिलोके दीपका धर्म, सुपुत्र कुल दीपक। सभी क्या कह रहे हैं कि जो रात का, रात्रि में जो दीपक है, यानी कि रात्रि का जो चिराग होता है, जिससे हमें रोशनी मिलती है, वो है चंद्रमा। और सुबह जिससे हमें रोशनी मिलती है, वो है प्रभाती दीपक का रवि। सुबह का जो दीपक है, वो है सूर्य। तीनों लोकों का जो दीपक है, त्रिलोके दीपक का धर्मा, तीनों लोकों में जो हमें प्रकाश देने वाला है, हमें रास्ता दिखाने वाला है, वो है धर्म। सुपुत्र कुल दीपका, और जो हमारे कुल का जो दीपक है, वो है अच्छा पुत्र। जो अच्छा पुत्र होगा, सुपुत्र होगा, वो ही दीपक का काम करेगा अपने परिवार के लिए, अपने कुल के लिए। तो अच्छे पुत्र का होना, सुपुत्र का होना कुल के लिए आवश्यक है, क्योंकि वो ही उसे प्रकाश के रास्ते पर ले जा सकता है, वो ही उसे मुक्ति दिला सकता है। काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गति धीमता, जो काव्य शास्त्र का अर्थात जो बुद्धिमान लोग होते हैं, जो मूर्ख नहीं होते, बहुत ही बुद्धिमान होते, विद्वान होते हैं, उनका जो समय व्यतीत होता है काव्य शास्त्र की चर्चा करने में हँसी खुशी से व्यतीत हो जाता है उनका समय। कि अगर उन्हें कुछ भी बात वो लोग करते हैं, विद्वान लोग, बुद्धिमान लोग, तो वो काव्य शास्त्र से संबंधित, धर्म से संबंधित बातें करते हैं। व्यसेन च मूर्खाणाम निद्रा कलीन वा, इसके ठीक विपरीत जो मूर्ख लोग होते हैं, उनका जो समय होता है सोने में, झगड़ा करने में और बुराइयाँ करने में बीतता है। मूर्ख लोगों को कुछ काम नहीं होता, वो हमेशा या तो सोते रहेंगे या फिर झगड़ा करेंगे, लड़ाई करेंगे और बुरी आदतों में लगे रहेंगे। तो हमें बुरे लोगों की संगति नहीं करनी है, उनकी संगति हमें छोड़नी है और उसके स्थान पर बुद्धिमान और विद्वान लोगों की संगति करनी है। नेक्स्ट है सुखार्थिन कुतो विद्या, विद्यार्थिन कुतो सुखम। जो सुखी है उसको विद्या को क्या करना है? सुखार्थिन कुतो विद्या, जो सुखार्थी है, सुख को चाहने वाले को कभी विद्या नहीं मिलती और विद्या चाहने वाले को सुख नहीं मिलता। अर्थात जो सुख की चाह रखता है वो कभी भी विद्या को प्राप्त नहीं कर सकता, क्योंकि विद्या के लिए उसे श्रम करना पड़ता है और श्रम से दुख मिलता है, कष्ट होता है, उसे सुख नहीं मिल सकता। और जो सुख चाहता है, जो आराम ही चाहता है अपने जीवन में, उसे कभी भी विद्या नहीं मिलती। सुखार्थी व त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी व त्यजेत सुखम। जो सुख की चाह रख रहा है उसे विद्या को छोड़ देना चाहिए और जो विद्या की चाह रख रहा है उसे सुख को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये दोनों चीजें कभी भी एक साथ नहीं मिल सकती। अगर हमें विद्या प्राप्त करनी है तो हमें कष्टों को सहना पड़ेगा, और अगर हम नहीं चाह रहे हैं कि हम कष्टों को सहे तो हमें सुख अपनाना चाहिए और विद्या को छोड़ देना चाहिए। तो बच्चों, हमने इस पाठ में महापुरुषों द्वारा कहे गए नीतिगत श्लोकों को पढ़ा और जाना कि हमें किस प्रकार का जीवन में आचरण करना चाहिए। तो चलिए अब हम पाठ के शब्दार्थ कर लेते हैं।
शब्दार्थ, रंभा, स्वर्ग की सुंदरी अप्सरा, प्रदोषे प्रदोष काल में, सुपुत्र श्रेष्ठ पुत्र अद्य आज ही, रवि सूर्य, मरण मस्तु मृत्यु हो जाए। सुखार्थी सुख चाहने वाला, यथेष्टम अपनी इच्छा अनुसार, कुतो कहाँ, धीरा धैर्यवान, त्यजेत छोड़ देना चाहिए, प्रविचलंती विचलित नहीं होते, विनोदेन आनंद लेने में, पथ रास्ता, धीमता बुद्धिमानों का, अधमा नीच लोग, कला झगड़ा, मेहता श्रेष्ठ लोगों का, निदंतु बुराई करे वा अथवा स्तवंतु भलाई करे। सभी बच्चे पाठ के शब्दार्थ अच्छे से याद कर लेंगे, जिससे भाषा समझने में आसानी रहेगी, आपको पाठ भी अच्छे से समझ आ पाएगा। अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं, तो चलिए करते हैं अभ्यास। पहला प्रश्न रहेगा लिखितम से, तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। लिखितम उचितम उत्तर प्रदम व्रतम रचित सही विकल्प वाले गोली को रंगिए। प्रश्न में चार विकल्प हैं, तीन विकल्प गलत है, एक विकल्प सही है, हमें सही विकल्प चुनना है, उसके गोले को रंग देना है। तो चलिए करते हैं। न्यायात पथ प्रविचलंती पदम न धीरा वीरा मूर्ख एता सर्वे। न्याय न्याय के पथ से विचलित नहीं होते, कौन नहीं होते? जो धैर्यवान है, धीर व्यक्ति हैं। तो आ जाएगा ए, हमारा जो ए विकल्प है एकदम सही है, तो चलिए ए विकल्प पे लगा लेते हैं, ए धीरा। नेक्स्ट पढ़ते हैं, मध्यमा इच्छन्ति धनम मानम उभो अन्नम। जो मध्यम लोग होते हैं वो क्या क्या चाहते हैं? धन और मान दोनों। तो सी उभो, उभो हमारा विकल्प सही हो जाएगा सी। नेक्स्ट करते हैं अधमा इच्छन्ति मानम धनम अपमानम ग्रहम। जो नीच व्यक्ति होते हैं वो केवल क्या चाहते हैं? धनम, वो धन की इच्छा रखते हैं, तो बी विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट करेंगे सुखार्थी रिक्त स्थान त्यजेत गृहम सुखम दुखम विद्याम। तो जो सुख चाहता है उसे क्या छोड़ देना चाहिए? उसे विद्या छोड़ देनी चाहिए। तो डी विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है, तो लगाएंगे डी विकल्प पर। नेक्स्ट करेंगे पुष्पेशु रिक्त स्थान श्रेष्ठा अस्ति। पुष्पों में कौन सा पुष्प श्रेष्ठ है? चंपा, चमेली, पाटलम, कमलम। तो पुष्पों में श्रेष्ठ है ए चंपा, तो ए पर लगाएंगे ए चंपा। नेक्स्ट करेंगे मूर्खाणाम कालो गच्छति व्यसेन कलहेन निंद्रा ऐते सर्वे। जो मूर्खों का समय व्यतीत होता है वो व्यसेन में, कलहेन में, निंद्रा, इन तीनों में होता है। तो डी ऐते सर्वे, डी विकल्प पर लगा देंगे ऐते सर्वे, इन सभी में व्यतीत होता है। नेक्स्ट है अधोलिखितानाम पंक्तियां पूरी, निम्नलिखित पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो चलिए करते हैं। नंबर एक करेंगे अधमा रिक्त स्थान मध्यमा, अधमा जो नीच पुरुष होते हैं उन्हें क्या चाहिए? धनम इच्छन्ति, वो धन की इच्छा रखते हैं। बाकी इधर लिख रहे हैं धनम मानम चे मध्यमा, और जो मध्यम लोग होते हैं वो धन और मान दोनों की इच्छा करते हैं। अगला पढ़ेंगे, अगला पढ़ रहे हैं उत्तमा, जो उत्तम चरित्र वाले होते हैं वो क्या इच्छा करते हैं? मानम इच्छन्ति, मान की इच्छा रखते हैं। बाकी इधर लिख रहे हैं मानो, उनके लिए जो मान है वो ही सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा होता है। ठीक है, नंबर तीन पढ़ते हैं पुष्पेशु चंपा, आगे लिखेंगे नगरीषु लंका, बाकी यहाँ लिख रही हूँ नदीषु गंगा, नृपेषु नृपेषु रामः। नंबर चार पढ़ते हैं प्रदोषे दीपकः चंद्रः, आगे यहाँ प्रभाते प्रभाते दीपकः रवि। नेक्स्ट है सुखार्थिन कुतो विद्या विद्यार्थिन कुतो सुखम। सुखार्थी को विद्या कहाँ और विद्यार्थी को सुख कहाँ। नेक्स्ट पढ़ते हैं नंबर सिक्स।
एक बार इनको पढ़ लेते हैं। अधमा धनम इच्छन्ति, धनम मानम च मध्यमा, उत्तमा मानम इच्छन्ति, मानो ही महंताम धनम। पुष्पेषु चंपा, नगरीषु लंका, नदीषु गंगा, नृपेषु रामः। प्रदोषे दीपकः चंद्रः, प्रभाते दीपकः रवि, सुखार्थिन कुतो विद्या, विद्यार्थिनः कुतो सुख। नंबर छह, व्यसेन च मूर्खाणाम निंद्रिया कलेन वा। तो इन श्लोकों को सभी बच्चे अच्छी प्रकार से याद कर लेंगे। अगला प्रश्न पढ़ लेते हैं, सुमेलनम कुरु, सुमेल कीजिए। तो यहाँ पर दो कॉलम है, आ और बा, हमें मिलान करना है। हमने पाठ अच्छे से पढ़ा है तो हम इसे आसानी से कर लेंगे। तो चलिए करते हैं। प्रदोषे दीपक चंद्र, प्रभाते दीपक रवि, काव्यशास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम, लक्ष्मी समवस्ति गच्छतु वा यथेष्टम, अधमा धनम इच्छन्ति धनम मानम च मध्यमा, उत्तमा मानम इच्छन्ति मानो ही महताम धनम। तो अब अगला प्रश्न कर लेते हैं। सत्यम असत्यम वालिखत। तो हमें सत्य या असत्य बताना है, तो चलिए करते हैं। उत्तमा मानम इच्छन्ति, जो उत्तम होते हैं वो मान को चाहते हैं, तो ये बात सत्य है। नदीषु गोदावरी श्रेष्ठा, नदियों में गोदावरी नहीं गंगा श्रेष्ठ है, तो असत्यम। प्रभाते दीपका चंद्र भवती, सुबह का दीपक चंद्रमा है नहीं, सूर्य, असत्यम। नेक्स्ट करेंगे। धर्म त्रिलोके दीपका भवती, तीनों लोकों का जो दीपक है वो है धर्म, ये बात भी सत्य है। विद्यार्थी सुखम त्यजेत, विद्यार्थी को सुख छोड़ देना चाहिए, ये भी बात सत्य है। और सुखार्थी को विद्या छोड़ देनी चाहिए। काव्य शास्त्र विनोदेन कालो घंचती धीमताम, ये बात भी सही है कि जो काव्य का अपना समय बिताते हैं, काव्य को पढ़ने में विनोद करके बिताते हैं, वो होते हैं बुद्धिमान लोग। तो बच्चों, हमने इस पाठ का अभ्यास कार्य अच्छी प्रकार से पूर्ण कर लिया है। बच्चों, आज हमने आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के नवम पाठ का अध्ययन किया। हमने महर्षि को द्वारा जो प्राचीन हमारे ऋषि मुनि हैं उनके द्वारा दिए गए श्लोकों के विषय में जाना, उनसे ज्ञान प्राप्त किया। आशा करती हूँ आप उन्हें अपने जीवन में जरूर स्थान देंगे। आप इन श्लोकों को अच्छी प्रकार से याद कर लेंगे, इनको अर्थ के साथ पढ़ेंगे, शब्दार्थों को याद कर लेंगे और साथ ही साथ अभ्यास कार्य को भी पूर्ण कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।